हेलो फ्रेंड्स, आपका अपने चैनल Study4Genius में स्वागत है। गाइस देखिए, छात्र एकता में बहुत बड़ी शक्ति होती है। इस चीज़ को लेके आपने जो है कल एक न्यूज़ सुनने को मिली होगी, बिहार में जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट था कहीं ना कहीं छात्र हित में गया, क्योंकि छात्र वर्ग गाइस बहुत परेशान था। जब से आपका TRE 3 की आपकी वैकेंसी जो है आपको सुनने को मिली न्यूज़ में, आपका रिपोर्ट में आई जो है मीडिया में, तो इससे क्या हुआ कि कहीं ना कहीं ये चीज़ थी कि अब जो है आपका सप्लीमेंट रिज़ल्ट जो है जारी नहीं किया गया था, आपका जो है ऑफिशियली भी ये चीज़ आई थी। और कहीं ना कहीं जब छात्र आपको आक्रोश में आए इस चीज़ को लेके उन्होंने जो है विरोध जारी किया, तो कहीं ना कहीं जो है सरकार को झुकना पड़ा और उनको जो है जो सप्लीमेंट्री रिज़ल्ट है वह जारी करना पड़ा। तो गाइज़ इसका बहुत अच्छे से आपको एग्जाम्पल देखने को मिला। और कहीं ना कहीं गाइज़ आपको बता दें कि अभी भी अगर आप जो है मेरा बता दें कि जो दिल्ली में कल धरना प्रदर्शन हुआ था भारत की राजधानी दिल्ली में जंतर मंतर पे, तो इसका भी गाइज़ जो है आपको जो एक रिज़ल्ट भी हम लोग को भी एक उम्मीद है कि बहुत जल्द से जल्द CBSE इस पर एक निर्णय जारी करे कि जो है जो कि छात्र हित में रहे। हम लोगों की मांग ये है कि जो है आपका या फिर इसकी जांच करके आप री एग्ज़ाम करवाइए, और या फिर री एग्ज़ाम के नहीं करवा रहे हैं तो फिर सभी बच्चों को जो है कॉमन मार्क्स दीजिए, 90 नंबर जो की है 90 नंबर दे के जो है कॉमन मार्क्स सभी बच्चों को दिए जाएं, या फिर इसका फिर आप री एग्ज़ाम करवाइए। बस हम लोग यही चाहते हैं। ये जो आपका पेपर लीक मामला है गाइस, बहुत ही बड़े स्तर पे, बहुत ही बड़े पैमाने पे ये सारी चीज़ें हुई हैं और इसको एक रोकने का हम लोगों का एक प्रयास रहा, जो कि गाइस हम लोगों ने ये चीज़ की थी और इसकी एक शुरुआत की थी। एक गाइस एक इसकी शुरुआत जो हम लोगों ने की है वो आपको कल पता ही चल गया था, मैंने वीडियो के माध्यम से बताया था। और कहीं ना कहीं गाइस आपके सपोर्ट की और भी ज़रूरत है, ठीक है, आपके साथ की बहुत ज़रूरत है इस टाइम पे, क्योंकि अगर आपका साथ रहा गाइस तो हम लोग होंगे कामयाब एक दिन। और आने वाले टाइम में वो कहते नहीं कि जो है झोपड़ी बनाने में वक्त लगता है, झोपड़ी बनाने में वक्त नहीं लगता है, महल बनाने में वक्त लगता है, है ना। तो यह लड़ाई साथी एक दिन की नहीं है कि एक दिन की लड़ाई नहीं है, यह लड़ाई जो है हमारे हक की है और जब तक हमारा हक मिल नहीं जाता है तब तक ये चीज़ें चलती ही रहेंगी। लेकिन हम ये नहीं कहेंगे कि आप लोग पढ़ाई लिखाई सब छोड़ दीजिए, आपको पढ़ाई भी करना है। लड़ाई और पढ़ाई ये चीज़ें चलती रहेंगी, क्योंकि पढ़ाई भी बहुत ज़रूरी है और कहीं ना कहीं अपने हक के लिए लड़ना भी बहुत ज़रूरी है। आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है गाइस, आप लोग बस सपोर्ट बनाए रखिए, साथ देते रहिए, चीज़ें कहीं ना कहीं अपने आप ही जो है आगे बढ़ रही हैं। और आप लोगों का जो सपोर्ट अभी तक मिला वह बहुत ही अच्छा लगा साथी, और इसी सपोर्ट को देखते हुए जो है ये कहीं ना कहीं ये चीज़ें यहाँ तक पहुँची हैं।
और भी आप लोग जहाँ कहीं से भी हैं, मैसेज आते हैं, कहीं उड़ीसा से, बिहार से, राजस्थान से, तो अच्छा लगता है, सभी ऐसा लगता है कि नहीं छात्र अपने इस मुद्दे को लेके एक्टिव हैं और वह चाहते हैं कि जो है इस मुद्दे को जो है, क्योंकि ये धांधलेबाजी इतनी तेज़ी से जितना ज़्यादा हुई है, न्यूज़पेपर में भी आ चुका है, लेकिन CBSE action नहीं ले रही है। और मेरी यही गुजारिश है CBSE से कि जो है इसमें कोई ना कोई एक्शन लिया जाए। आप जो है कोई भी एक जो है नोटिस जारी कर दीजिए जो कि इस मामले को लेके, इस मुद्दे को लेके कि ये कोई जांच बैठाई जाए या आपको जो भी सही लगे छात्र हित में लेकिन होना चाहिए। तो इस चीज़ को लेके जो है गाइस काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं और हम बस अपने हक़ की लड़ाई लड़ रहे हैं, अपने हक़ की आवाज़ उठा रहे हैं, और जो कि ये बहुत ही गाइस हमारे होना भी चाहिए, क्योंकि ये हमारा अधिकार है, ठीक है। ये हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अधिकार है, ये तो एक मौलिक अधिकार है, भाग 3 में वर्णित भी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको बता दें गाइस, कोई भी अधिकारी वर्ग हो या फिर कर्मचारी वर्ग हो या फिर कोई आम नागरिक ही क्यों ना हो, वह हमारे संविधान से ऊपर नहीं है, ठीक है। वह जो है हमारे कानून से बढ़कर नहीं है। तो ये सारी चीज़ें गाइस, हम तो ये कहते हैं कि आखिर पेपर लीक होता ही क्यों है। बात ctet की नहीं है, आपने देखा गाइस कहीं ना कहीं आए दिन कोई ना कोई प्रदर्शन चलता ही रहता है। फिर चाहे अभी देखिए वैकेंसी लोग के बिहार में प्रदर्शन जारी है, ठीक है, और साथ ही अपने हक की लड़ाई के लिए सब लोग आगे आते भी हैं, ठीक है, क्योंकि ये भाई मेरा राइट है और हम नहीं बोलेंगे तो कौन बोलेगा। बच्चा दिन रात मेहनत करके साल साल भर 6-6 महीने मेहनत करके तैयारी करता है, तो वह अपने हक के लिए बोल भी नहीं सकता है, कह भी नहीं सकता है, या तो फिर अन्याय हो जाएगा ना। तो हम पता नहीं, हम तो ये कहते हैं कि हालांकि एक न्यूज़ निकल के आई है कि अब जो है आपका जो है ये पेपर लीक मामले को लेके ये कार्रवाई आपकी की जाएगी कि अगर जो भी इसमें लिप्त पाया गया, संलिप्त पाया गया, उसको जो 10 साल की सज़ा होगी और साथ ही साथ 1 करोड़ रुपए जुर्माना। अब ये चीज़ कहाँ तक लागू हो पाती है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, और ये चीज़ हालांकि अभी प्रोसेस में है, आपको बहुत जल्द आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। और यही सारी चीज़ें हैं गाइस, इस पे एक बहुत बड़ा कोई एक नियम कानून होना चाहिए कि ये चीज़ हो ही ना। मेरा मतलब ये है कि ये सारी चीज़ें हो ही ना, तो इससे बेस्ट क्या हो सकता है। एकदम आप एग्ज़ाम करवाइए, CBSE ने एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया था साथी, और ये उम्मीद नहीं थी कि इतने बड़े पैमाने पे सारी चीज़ें हो जाएंगी। आखिर पेपर लीक कैसे हुआ, कहीं ना कहीं या फिर जहाँ से प्रिंटिंग हुई होगी वहाँ से हुआ होगा। तो ये सारी चीज़ें आखिर होती ही क्यों है, और इस पर बिल्कुल कार्रवाई की जानी चाहिए, एक्शन लेना चाहिए साथी, ठीक है। और जो है आप लोग अपनी पढ़ाई भी करते रहिएगा साथ ही साथ में। आपको लोगों से कहना चाहेंगे कि आप लोग जहाँ कहीं से भी हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ें और वीडियो को शेयर करके बताएं लोगों को कि हमारा ये न्याय है, हम अपने हक के लिए आवाज़ नहीं उठाएंगे तो कब उठाएंगे।
ये हमारा न्याय है और हमको ये चीज़ मिलनी चाहिए। तो यही सारी चीज़ें थी साथी। और अगर आप लोग अपने हक के लिए आवाज़ नहीं उठाएंगे, नहीं कहेंगे, तो ये सारी चीज़ें जो हैं नहीं सुनी जाएंगी, ठीक है। CBSE तक अगर हमको आवाज़ पहुंचानी है तो हम लोगों को जो है साथी ये सपोर्ट की ज़रूरत है, एक दूसरे के साथ की ज़रूरत है। और कहीं ना कहीं ये चीज़ें चल रही हैं, आप लोगों का साथ भी मिल रहा है।
और एक
मामला ये है कि जैसे कि अगर ये लोग टीचर बनेंगे भी, पेपर लीक करने के बाद में जिन बच्चों को पेपर मिला, जैसे कि हम बता दें आपको 70 से 80% पेपर वायरल हुआ, आने वाले टाइम में या तो आपका क्वालिफाइंग नेचर का था, सिर्फ आपको 90 मार्क्स की ज़रूरत होती है 150 मार्क्स में, तो आने वाले टाइम में ये फिर बच्चों का भविष्य कैसे संवारेंगे, क्योंकि इनके अंदर ही वो सारी चीज़ें जब नहीं है, निगेटिविटी है, पेपर को वायरल करके ये सारी चीज़ें, तब ये लोग वहाँ तक पहुँचे हैं। तो आने वाले बच्चों के फ्यूचर के बारे में आप सोचिए कि उनका आने वाला फ्यूचर कैसा होने वाला है। तो ये सारी भी चीज़ें हैं, एक टीचर का यही दायित्व है कि वह जो है सही बच्चों को अपने सही मार्ग पे ले जाएं, ठीक है, उनको बताएं, उनकी ये मॉरल ड्यूटी होती है। और आने वाले टाइम में जब ऐसा हो रहा है, फिर आने वाले समय में और भी ज़्यादा कितने ज़्यादा चीज़ें बढ़ने वाली हैं साथ ही, अगर इसको सोचा जाए तो बहुत ही यह एक गंभीर विषय है। तो मेरा तो यही मानना है कि आप लोग बस सपोर्ट बनाए रखिए साथी, यह तो हक की लड़ाई है, जब तक हक मिल नहीं जाता तब तक ये सारी चीज़ें चलती रहेंगी। चलिए फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।